तो बासुक समझाने लगे, बेटी मेरी एक बात सुनिए। सुने बेटी या की बात बेबासुक का गिराव चारी है, आने ही नहीं देगा, बहुत बड़ा जादूगर है, पकड़ लेगा तुझे। तो लड़की बोली पिताजी अगर ऐसे नहीं आने देगा तो ऐसे तो आने देगा। कैसे? तो बोली अरे पिता मैं चिलिया बन जाऊंगी। बोली पिता मैं चिलिया बन जाऊंगी और अमृत को लेके मैं आई अंबर उड़ जाऊंगी। तो बात सुने, बोले हैं चील बनोगी? तो बोले अरे ललीबू बाजू की बन जाएगो, ललीबू बाजू की बन जाएगो, और तो को ले पंजन में है अंबर उड़ जावेगो। तो लड़की बोली अरे पिता मैं नागिन बन जाऊंगी, पिता मैं नागिन बन जाऊंगी और जहां भेजा हो जाए कचोटी में डस खाऊंगी। तो बासुक बोले सुनो नागिन बनोगी, अरे ललीबू बरुआ बन जाएगो, ललीबू बरुआ बन जाएगो, और धनवंतर को चेला तो को आवन नाय देगो, आने नहीं देगा, पकड़ लेगा, बहुत बड़ा जादूगर है। तो लड़की ने एक नहीं मानी, बोले पिताजी आप चिंता न करो, जाऊंगी और जाऊंगी तो अमृत लेके ही आऊंगी, आप इधर ही खड़े रहो, हम अभी गए वो अभी आए। अब चली है वो नवलदे जहां महाराज परीक्षत पहरेदारी में लगे वहां अमृत की कुंड की। देखिए वो बासुक की बेटी, अरे चाल तो छबीली है, बा नागिन की चाल तो छबीली है, बा नागिन की कमरी लचोका चाल तो छबीली है, बा नागिन की चाल तो छबीली है, बा नागिन की कमरी लचोका है।
पहुंची लड़की जहां महाराज परीक्षत पहरेदारी में लगे। परीक्षत जी का थोड़ा ध्यान भटका तो लड़की ने अमृत लिया, ये पुनः वापस दौड़ी और जैसे ही अमृत लेके पीछे चली, परीक्षत जी सामने खड़े हो गए। कौन, तुम्हारी हिम्मत कैसे पड़ गई अमृत के कुंड को हाथ लगाने की, कौन है तू? अब लड़की ने इधर ना उधर देखा, चील बनी और चील बन करके सीधी आकाश मुड़ी चली गई। और जो चील बन के आकाश मुड़ी तो परीक्षत जी ने मन में सोचा हमें जादू सिखा रही है, अरे जादूगर को जादू सिखा रही है। अब परीक्षत बाज बन गए, जमीन पे डाल लिया, पकड़ लिया, बोलो अब कैसे रही है, ऐसे थोड़ी जा पाओगे। अब हुआ ऐसा, वहां एकदम चिलिया भाई अंबर भी गई न देर लगाई, हर बाज बन के लीनी लली दवाई। लड़की चील बनी, परीक्षत जी बाज बने गए। लड़की नागिन बनी, परीक्षत जी बरुआ बने गए। ए नाचो खूब नाचो, ऐसे नहीं जा पाओ। हुआ ये एकदम चिड़िया भाई अंबर भी गई न देर लगाई, न देर लगाई, अरे बाज के बन के लीनी लली दवाई। पकड़ लिया, बोले ऐसे नहीं जा पाओगी, हम जाने नहीं देंगे। और जब पकड़ लिया तो लड़की दोनों हाथ जोड़ के खड़ी हो गई। माफ करना प्रभु, जो हमने बिना अनुमति के अमृत को हाथ लगाया, लेकिन मजबूरी हमारी ये है महाराज, हमारी खातिर हमारे पिताजी को बीमारी लग गई है, ये अमृत हमें ले जाने दो। तो परीक्षत ने जब ये सुना तो बोले अगर ऐसी बात है तो अमृत तो ले जा, लेकिन ऐसे नहीं ले जा पाऊंगा। कैसे ले जा पाएंगे? बोले ये बता, लौट के फिर आओगी, मतलब मतलब तुम मुझसे शादी करोगी? तो लड़की बोली महाराज अगर ऐसी बात है तो अभी मैं जा रही हूँ और बाद में आऊंगी तो तुम्हारे साथ शादी भी कर लूंगी। बोले हम कैसे जाने, तुम चली गई और ना आई, पहले कसम खाओ, हम ऐसे नहीं जाने देंगे। तो लड़की बोली महाराज सुनो कि अमृत दे आऊंगी, बोली कि अमृत दे आऊंगी और बाद में तेरे संग रहूंगी, कि अमृत बोली सुनो, अरे मानो प्रियतम बात हमारी, और मन की नहीं तुम्हारी नारी। क्यों शर्त निभाऊंगी, मैं शर्त निभाऊंगी, भाभी भी तेरे संग रहूंगी कि अमृत। उत्तर दिया है महाराज, अभी हम जा रहे हैं, बाद में आएंगे तब हम तुम्हारे साथ रहेंगे। कसम खा रहे हैं, हम नागवंश में पैदा हो गए, झूठ नहीं बोलेंगे। चली गई है लड़की। इधर बासुक जब अमृत में स्नान करते हैं भक्तों, तब उनकी वो बीमारी ठीक भई। अब बासुक अर्जुन से क्षमा मांगते, माफ करना अर्जुन भैया, हमने थोड़ी भूल के कारण आपसे झूठ कहा था, ये किसी और की नहीं मेरी बेटी है, आप अपने घर में शादी करो। तो उन नवल्दे का विवाह हुआ है महाराज परीक्षित जी के साथ में। अब शादी हो गई। अब जब शादी हुई तो एक दिन भगवान कन्हैया जो है वो अकेले बैठे। पांडव तो बड़ा मगन है, बच्चे की शादी भी होगी, लेकिन कन्हैया बहुत उदास बैठे और अकेले बैठे बैठे कुछ सोच रहे। और जब श्याम सुंदर सोच रहे हैं, अकस्मात धर्मराज युधिष्ठिर जी का आना हो गया। और कन्हैया को उदास देख करके उनसे सवाल करने लगे, महाराज क्या सोच रही हो श्याम? वैसे बात बात पे हंसना मुस्कुराना तुम्हारी आदत है, लेकिन आज इतने व्याकुल क्यों हो, परेशान क्यों हो? तो कहने लगे धर्मराज बात ऐसी है ना, कुछ भविष्य की बातें ध्यान में आ गई, इसलिए हमारा चेहरा उदास हो गया। भविष्य कैसा? बोले तुम तो जानते हो धर्मराज, ये द्वापर का अंतिम समय है। हाँ, और कलयुग का नंबर आने वाला है। हाँ, लेकिन तुम्हें ये नहीं पता इस कलयुग में क्या होने वाला है, क्या होने वाला है। बोले वही तो बताना चाह रहा हूं क्या होने वाला है। बोले कलयुग में वो होने वाला है जो आज तक कभी हुआ ही नहीं। ऐसा क्या होगा? बोले सुनो, कलयुग में वो होगा जो हम लोग देख ही नहीं पाएंगे। कलयुग में भाई का दुश्मन भाई होगा, इंसान इतना मतलबी हो जाएगा जो अपने मतलब को हल करने के लिए झूठ बोलेगा, दूसरे का नुकसान करेगा। अगर ज्यादा बड़ा मतलब हुआ तो दूसरे की जान भी ले लेगा कलयुग में। इंसान अपने दुख से दुखी नहीं होगा, बल्कि दूसरे के सुख को देख के दुखी होगा कलयुग में। मंदिरों की जगह शराब के ठेका नजर आएंगे कलयुग में, पुजारियों की जगह बतख दिखाई देंगे कलयुग में। धर्म कोने में बैठ के रोएंगे और ये पाप गलियों में किलकारियां भर के खेलेगा। और क्या होगा कलयुग में? बोले धर्मराज सुनो, कलयुग में कि हुई जावे वो धर्म रवानो बीते वो जार खानो रे ओए। अब आई रो बुरो जमानो रे रही बेको नाई ठिकानो रे। तासे कई धर्म सुत मानो ए मैंने करो न कोई बहानो ए। ये होगा कलयुग में। धर्म कोने में बे चिंता वाली बात ये कि तुम गर्भवती हो और तुम्हारे कहीं लड़का नहीं लड़की पैदा हो गई तो बड़े शर्म की बात है और भाई चिंता खाई जा रही। तो पत्नी बोली महाराज बस इतनी सी बात, अरे इतनी छोटी सी बात के कारण इतने परेशान हो रहे हो, अरे भूल जाओ। देखो पहले तो हमारी लड़की होगी नहीं हमें खूब पता है। पत्नी बोली पहले तो हमारे लड़की होगी नहीं खूब पता है, अगर हमारे लड़की पैदा होती भी है ना तो आप चिंता काय को करते महाराज, आप निश्चिंत रहो, अगर मेरे पैदा वही कोई लड़की तो मैं बोली कि जो कन्या नाथ जी आऊंगी बाय मारे संग मर जाऊंगी री मैं, जो कन्या नाथ जी आऊंगी बाय मारे संग मर जाऊंगी री मैं।
उत्तर दिया, देखो पहले तो हमारे लड़की होगी ना, हमें खूब पता है, अगर मेरे लड़की पैदा हुई भी तो आप चिंता ना करो, हम उस लड़की को जान से मार देंगे और अपनी भी जान दे देंगे, लेकिन तुम्हारा सर जो है वो अर्जुन के सामने हरगिज झुकने नहीं देंगे। वो अब बात वह रही लड़का या लड़की की, तो ये हमारे तुम्हारे हाथ की बात थोड़ी है, तो सब भगवान के हाथ की बात है। अब चाहे लड़का हो और चाहे लड़की हो, भूल जाओ। अब इधर धीरे धीरे समय व्यतीत होता चला गया भक्तों। देखो अब विध का विधान, परमेश्वर की माया। उधर तो अर्जुन के घर में लड़का पैदा हो गया जिसका नाम परीक्षित रखा गया, उधर तो लड़का हो गया। और कुछ समय के बाद उन बासुक के घर में उनकी पत्नी के गर्भ से एक लड़की ने जन्म लिया। और बासुक के घर में जब लड़की पैदा भई तो बासुक की पत्नी उस लड़की को देख करके खूब रोई, आंगन में गोद में लेकर के बैठ गई, सोचने लगी परमात्मा ये क्या हुआ, अगर मेरे पति को ये धोखा से भी पता चला कि मेरे लड़का नहीं लड़की हुई है तो वो तो अपनी जान ही दे देंगे, अब क्या करें। तो उसने अपने पति की जान बचाने के लिए एक चाल चली। वहां उस लड़की को अपने घर में छुपा लिया और लड़की को घर में छुपा करके अपने पति बासुक को बुला करके बासुक से ये कह दिया, महाराज अब आप चिंता ना करो। बोले क्यों? बोले तुम्हें ये चिंता थी ना कहीं हमारे लड़की ना हो जाए, अब आप चिंता ना करो, ना तो हमारे लड़की हुई और ना मेरे लड़का हुआ, मेरा घर जो था वो खंडित हो गया। लड़की को घर में छुपा करके पति बासुक से ये कह दिया, महाराज ना लड़का हुआ ना लड़की हुई, मेरा घर जो था वो खंडित हो गया। झूठ बोल दिया। बासुक बोले भला रहा बीमारी कटी। अब बासुक को तो पता नहीं है कि घर में लड़की भी, के कौन से झूठी कह दिया। अब वो लड़की की बात है वो छुपाई भी कब तक रही। अब बासुक की लड़की जो है वो धीरे धीरे आंगन में जवान होने लगी, समझदार होने लगी। ऐसा ही नहीं भक्तों, वो बासुक की बेटी जो है, अरे बिटिया राजा बासुक की मेलमी, बिटिया राजा बासुक की मेलमी सियानी नवल देओ दिया। बिटिया राजा बासुक की मेलमी, बिटिया राजा बासुक की मेलमी, निशानी नवल देओ दिया। जवान हो गई लड़की बासुक के घर में, लेकिन बासुक को यह खबर नहीं मेरे घर में लड़की है। एक दिन बासुक के यहां से घटना घट गई अपने घर में। एक बार वह उनकी लड़की नवलदे स्नान करने के बाद अपने छत पे घूम रही है, बाल सुखा रही। इधर तो लड़की छत पे घूम रही है, बाल सुखा रही, और उधर शाम को बासुक दरबार बंद करके अपने घर पे चले। तो उसी गली से जब निकले हैं तो इनकी निगाह जब छत पे पहुंची तो खड़े होके सोचने लगे, परमात्मा मेरे घर में मेरे घर में और मेरी छत पे ही इतनी सुंदर लड़की कौन है? अब बासुक को ये तो पता नहीं कि मेरी बेटी है, कौन से तो झूठ ही कह दिया था। अब मन में खड़े खड़े विचार कर रहे हैं, ना तो हमने अपने कोई रिश्तेदार बुलाई और ना मेरे घर में इतनी सुंदर कोई नौकरानी है, लेकिन यह कौन? अब बासुक के दिल में गलत विचार आया, गलत भावना बनी। बासुक ने सोचा चलो जो भी है वो तो है तो घर में ही, हम इस लड़की को अपनी पत्नी का दर्जा देंगे, अपनी पत्नी बना के इसे अपने घर में रखेंगे। ये मन में सोचा, कहा कुछ नहीं। जो बासुक के दिल में ये गलत विचार आए तो बासुक को बीमारी लग गई, पूरे शरीर से कोढ़ निकलना शुरू हो गया। महाराज बासुक जो थे वो कोढ़ी हो गए। घर पे आए, पत्नी को पूछा तो पत्नी ने पूरी कहानी बताई है, महाराज ये किसी और की नहीं आपकी बेटी है, मैंने आपसे झूठ कह दिया था। तो बासुक रोने लगे, बोले ये तूने क्या किया, अब मेरी जान नहीं बचेगी, मेरी बीमारी का कोई इलाज नहीं है, और इलाज है भी उसकी रास्ता बहुत कठिन है, उसे कोई कर ही नहीं पाएगा। कोई अमृत अगर लेके आए, हम अमृत में स्नान करें तो तो ठीक हो सकते हैं, अन्यथा हम ठीक होने वाले नहीं। अब मुसीबत इस बात की खड़ी हो गई कि अमृत लाएगा कौन, क्योंकि अमृत का कुंड तो पांडवों के घर में है और धनवंतर का चेला परीक्षित पहरेदारी कर रहा है। इंसान की बात तो बहुत अलग है, वह परिंदा भी पर नहीं मार सकता, अमृत लाए कौन? तो वह उनकी लड़की नवलदे आगे बड़ी, बोली पिताजी आप चिंता क्यों करते हैं, अरे मेरी खातिर तुम्हें बीमारी लगी तो ये काम हम करेंगे, अमृत हम लाएंगे। तो बादशाह हंसने लगे, तुम बुद्धि खराब है, अरे वो धनवंतर का चेला है, बहुत बड़ा जादूगर है, तुझे आने नहीं देगा, पकड़ लेगा। तो लड़की बोली पिताजी आप चिंता काहे को करते, मेरी।